तो आपको बताने वाला हूं डिप्रेशन के कारण क्या है काफि लोग हमारे पास में आते हैं जो पूछते की डिपरेशन होता क्यों है कि अब आपको काम के आपके पास में रखों। बाकी लोगों को शेर करो तो चलिए फिर आपका स्वागत है हमारी चैनल में मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़कर मैं मनोविकार सेक्स रोग संभों तदा वैसनमुक्ति तक गया हूँ महाराष्ट्र में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ तो डिप्रेशन के में ली तीन कारण होते हैं एक जनेटिक दुसरा हे बॉयलजिकल और तीसरा शब्केंदा है साइक हो सच 20 कि जैनिक में आना झालेटां कि एक पहेखेद नियुक्ट को एक परिपरेशन है और चाहि कि देपरेशन की गोलें कट तो बच्चों को दिर्फिपरेशन का क्या मतलब डिर्फिपरेशन की भीमारी आने कि संब्वाना वो ज्यादा होती है कि दोनों पिरेन को डिप्रेशन है तो 35-40 प्रक्तिशत बच्चों को मतलब 10 में से 5 बच्चों को या 3 में से 2 बच्चों को डिप्रेशन हो सकता है या 2 में से 1 बच्चे को डिप्रेशन हो सकता है काफी लोग घुमारे पास में आते हैं कि भई हमने लडकी देकी देखी हुई लडकी पसंत है सब लोग अच्छे है लड़की के मा को depression उसको दवाई चले हैं क्या करना या लड़की के डैडी को पिताजी को डिप्रेशन है क्या कर आ हे स्कूसित गर में और कि महां बापको होने की फिर उसके लिए क्या किया जाएं तो इसके लिए बच्चों ने डायट बराभर रखे कोई zos ना करे कोई नाशा नहीं करना चीह चराब के नश्या या बागी फालतु है ऑगाभ के करना चाहिए रेगुलर हम एक्सराइस करते हैं बाडिली फिटनेस रख्ते है ठाम नीन लेते हैं मेडिटेशन करते है च्छ फ्री जॉप यह स्ट्रेस् फ्री लाइफ हम जीते हैं फैमिली का सपोर्ड है अच्छा चल रहा हुआ तो डिपरेशन आने की कोई संभावना है ने फिर इवन दो मतलब जब पेरेंट्स को भी है तभी भी नहीं चांस फिर तो यह जेनेटिक फैक्टर कि ट्विन से दिया जुड़वा भाई वहन है तो एक को गया दूसरे को ने के चांसे बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि पर दूसरा ज़्यवा बायोलcade कल ज़ीन एक केमिकल लोचा का डूसरी नौर रोज़वा गया जुड़ जाते हैं उसको हों तो यह dahin के में सिरुदनीन ये केमिकल है से लुटन इन नॉर येंच यूइफैरिन और दोपामिन में लिए तीन की मातरा जो है उसमें कम हो जाती है पर यह तीन की मातरा कम होने से depression आ जाता है इसको लिए चाहिए imbalance of neurotransmitters काफी और भी neurotransmitters मगर यह तीन major है जो आज के दिन में हमें मालूम है और इसलिए इनको बढ़ाने वाला यह इनको sensitize करने वाला जो भी दवाई है जो भी drug है वो depression में काम में आता है जैसा SNR है serotonin norepinephrine reaptic inhibitor SNR है यह selective serotonin reaptic inhibitor SS हा रहा है tricyclics ऐसी जो दवाई यह देने से depression ठीक हो जाता है इसका मतलब यह इसकी कमी है वो दवाई देने से अच्छा हो जाता है तो यह biological factor और तीसरा जो है वो है psychosocial factor और psychosocial factor मतलब गर में किसकी death हुई है एकदम जटका बैढ़ गया माबाप में से किसकी death हुई है बहुत बड़ा कुछ accident हो गया फिर नोक्री चली गई घंदे में लॉस हो गया बहुत बड़ा लॉस हो गया financial या बच्पन में कोई child abuse गोलते है जिसको कि बच्पन में market हुई है या abuse किया गया है sexual abuse किया गया है बच्पन में या फिर माता-पिता का diverse हुआ है और अकेले माने या अकेले पिता जी ने उसको पालन पोशन किया हुआ है तो जैसे काभी सारे psychosocial जो factors है तो वो भी उसमें जवाबदार है जिम्मेदार है कि जिसमें depression हो सकता है तो जब यह ऐसे factor है तो उसकी बराबर दबाई करना उसके साथ-साथ जो भी कारण है वो कारण को नश्ट करना, निकाल देना उसके लिए जो भी support करना है patient को support करना counseling करना, psychotherapy सम्मोन उप्चार, hypnotherapy है तो जैसे हम उप्चार करते हैं और जैसा पहले मतारा है कि meditation regularly कर रहे है, diet है, exercise है time to end, need है stress free life है तो ऐसा मेरी उसका परावर balance रखते है, तो depression आने के सम्मावना कम है और depression आ भी गया, तब यो जल्दी अच्छा हो सकता है हमारा mission जो है, हमारे hospital का हो है सब के लिए मानसिक स्वास्तिय और वेसन मुक्त भारत, इसके लिए वीडियो आप जरूर लोगों को share करो ताकि उनको मालूम हो जाएंगा कि depression के लिए क्या किया जाए, उसके कारण क्या है आपको वीडियो अच्छा लागा तो जरूर सब्सक्राइब करो बेल का चित्रा आता है उसके उपर भी क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो सबसे पहले आपको आ जाएंगे आप आपके वाट्साइब के ग्रूप के उपर फेस्बूक के ग्रूप के जरूर ये वीडियो शेर कीजएगा थैंक यू बेरी मच